Jaya, Shruti, Sneha और रश्मि चारों बेस्ट फ्रेंड थी। यह चारों जहां भी जाते हमेशा एक साथ ही रहते थे। अभी इनकी पढ़ाई चल ही रही थी, इसीलिए यह गर्ल्स हॉस्टल में रहती थी। इनमें जहां जया थोड़ी सी घमंडी और थोड़ी सी मुंहफट थी, वहीं श्रुति थोड़ी डरपोक और थोड़ी शर्मीली थी। स्नेहा चुलबुली और नटखट। लेकिन वहीं पर रश्मि हर काम को करने से पहले 100 बार सोचती थी। चारों का समय बड़े मजे से कट रहा था। एक बार सल माँ अपने बॉयफ्रेंड को बिना परमिशन के कॉलेज में ले आई और ऋतु ने भी कॉलेज का एक नियम तोड़ दिया। इसके बाद रात 12 बजे हॉस्टल की वार्डन ने उन्हें नियम न मानने के कारण हॉस्टल की छत से नीचे धक्का दे दिया, जिससे कि उनकी मौत हो गई। इसके बाद उस वार्डन पर केस दर्ज किया गया और अदालत ने उसे फांसी का ही सजा सुनाई। इसके बाद फांसी के समय जब उससे उसकी आखिरी इच्छा पूछी गई, तब उसने अपनी पेंटिंग बनवाकर उसे अपने कमरे में लगाने की इच्छा जाहिर की। तब एक पेंटर को बुलाया गया जिसने उसकी हूबहू मिलती जुलती पेंटिंग बनाई। इसके बाद जैसे ही उस वार्डन ने अपनी पेंटिंग देखी, उसके चेहरे पर एक शैतानी मुस्कान खेल गई। उसने तुरंत पास खड़े सिपाही की जेब से बंदूक निकालकर उस पेंटिंग बनाने वाले को गोली मार दी। उस पेंटर ने मरते हुए उस वार्डन को श्राप दिया कि तुमने बिना किसी कसूर के मुझे मारा है, इसीलिए मैं तुम्हें श्राप देता हूँ कि मरने के बाद तुम्हारी आत्मा भी ऐसे ही भटकेगी और जिस पेंटिंग को देखकर तुम इतना अहंकार कर रही हो, इसी पेंटिंग में तुम्हारी आत्मा कैद हो जाएगी और तुम इससे आजाद नहीं हो पाओगी। इतना कहते ही वह पेंटर मर गया। वह वार्डन मुस्कुराने लगी। इसके बाद जेल कर्मियों ने उस वार्डन को फांसी की सजा दे दी और वह पेंटिंग उसकी आखिरी इच्छा के अनुसार उसके उसी कमरे में लगाए गए जहां पर वह बैठती थी। मॉडर्न ने मरते हुए यह कहा था कि तुम मुझे मार सकते हो परंतु मेरे नियमों को नहीं। मैं मरने के बाद भी अपने नियमों का पालन करवाती रहूंगी।
कहानी में आगे क्या हुआ यह जानने के लिए कहानी के अगले भाग की प्रतीक्षा करें और इसी प्रकार की और भी मज़ेदार कहानियों के लिए हमारे YouTube channel को।